Hello everyone, welcome back to Trustified, India's first and only 100% blind testing certification program. और आज के वीडियो में जिस प्रोडक्ट की लैब टेस्ट रिपोर्ट हम आपको बताने जा रहे हैं उसके रिजल्ट बहुत ही ज़्यादा शॉकिंग है। इतने ज़्यादा शॉकिंग है कि Trustified की हिस्ट्री में आज तक हम लोगों ने जितने भी टेस्ट कराए हैं उसमें से सबसे ज़्यादा शॉकिंग रिजल्ट इसी सप्लीमेंट के हैं जो मैं आज कवर करना चाह रहा हूँ। रिजल्ट इतने ज़्यादा शॉकिंग है वो पता करने के लिए आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। जिस ब्रांड की मैं बात कर रहा हूँ वो है nveda omega 3 और ये जो ब्रांड है ये अमेजॉन के बेस्ट सेलर में नंबर 11 पे रैंक करते हैं। जी हाँ, अगर आप टॉप 20 बेस्ट सेलिंग ओमेगा 3 अमेजॉन पे देखेंगे तो उसमें ये नंबर 11 पे आता है। तो काफ़ी पॉपुलर ब्रांड है और इसे हमने जो है अमेजॉन से ही ऑर्डर किया था। अमेजॉन से हमने जब ऑर्डर प्लेस किया था तो हमने इसके दो बॉक्सेस मंगवाए थे। दोनों बॉक्सेस हमने जो है एनवेद यानी कि कंपनी को डायरेक्ट सेलर चूज करके ही ऑर्डर किया था। ऑर्डर का जो है वीडियो रिकॉर्डिंग आप लोग देख सकते हैं, अनकट अनबॉक्सिंग जो है वो भी आप लोग देख सकते हैं, जिसमें हम लोग ये दिखाते हैं कि जो एक सेम बैच नंबर का प्रोडक्ट हमें मिलता है वो हम देते हैं टेस्टिंग के लिए और एक सेम बैच नंबर का प्रोडक्ट हम अपने पास रखते हैं फॉर फ्यूचर रेफरेंस। Trustified हमेशा 100% ब्लाइंड टेस्टिंग ही करता है। अगर आप लोगों को किसी भी मोमेंट पे ये डाउट होता है कि Trustified blind order process follow नहीं करता, आप हमें बेहिचक चैलेंज कर सकते हैं। अगर आप हमें गलत साबित करेंगे हम आपको एक साल का सप्लीमेंट स्टैक एब्सोल्युटली फ्री देंगे। बात करते हैं इस सप्लीमेंट के प्राइस के बारे में भी, तो ये 60 कैप्सूल्स का एक बॉक्स है, मतलब दो महीने की सप्लाई है जो आपको पड़ती है 350 रुपीज़ की, अप्रॉक्सीमेटली 350 रुपीज़ की पड़ती है। मतलब एक महीने की सप्लाई आपको 175 रुपीज़ की जाएगी और एक कैप्सूल के प्राइस की अगर मैं बात करूं तो वो आपको जाएगा 6 रुपीज़। तो यहाँ पे 6 रुपीज़ की एक कैप्सूल में कंपनी आपको क्लेम करती है 180 mg EPA और 120 mg DHA। तो ये single strength fish oil based supplement है। अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इसकी लेवल वन के टेस्टिंग रिजल्ट के बारे में। लेवल वन में हम लोग जो है ईपीए और डीएचए की एक्यूरेसी देखते हैं। तो जब लैब ने इसे टेस्ट किया तो लैब ने पाया कि इसमें ईपीए और डीएचए डिटेक्ट हुआ ही नहीं और हमने बोला भी नहीं कि आप दोबारा टेस्टिंग करिए क्योंकि इसमें ईपीए और डीएचए डिटेक्ट हुआ ही नहीं, इसलिए लैब ने अपने आप ही दूसरी बार भी टेस्टिंग कर ली और दूसरी बार भी इसमें ईपीए और डीएचए डिटेक्ट नहीं हुआ। आप जो है लैब टेस्ट रिपोर्ट भी देख सकते हैं, जो ईपीए और डीएचए है वो बिलो एलओक्यू पाया गया है। तो इसमें ईपीए और डीएचए डिटेक्ट हुआ ही नहीं है, मतलब ईपीए और डीएचए इसमें है ही नहीं। तो इतना ज़्यादा ये शॉकिंग रिजल्ट, इतना ज़्यादा ये हैविली फेल हुआ है गाइस। और जो है क्योंकि इतना हैविली फेल हुआ है इसलिए ये हमारे पास फेल की कैटेगरी में फेल में जाता है। एक सील बॉक्स यहाँ पे हमारे पास ऑलरेडी है और एक जो बॉक्स लैब में टेस्टिंग के लिए भेजा था वो भी लैब में रहेगा एक साल के लिए, हम लोग उसे स्टोर कर देते हैं जो भी फेल्ड प्रोडक्ट रहते हैं। तो ये था इसका रिजल्ट। रिपोर्ट समरी आप लोगों को Trustified डॉट इन पे 24 आवर्स बाद दिख जाएगी। और प्लीज़ गाइज, अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं, आपको हमारे वीडियोस यूज़फुल लग रहे हैं, तो आप जो है आ, हमारे यूट्यूब चैनल को फॉलो करें, उसके वीडियोस को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। हमारे द्वारा सर्टिफाई किए हुए सारे सप्लीमेंट्स को हमारी वेबसाइट shop dot Trustified dot in से लें, या फिर हमारा एप्लीकेशन जो कि iOS और एंड्रॉयड दोनों प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल है, जिसका नाम है Trustified, वहाँ से लें। At the end guys, please remember, if your supplement is not Trustified then it's not certified. Choose safe, be safe. Thank you.